Welcome to the Tar Education friends. Target all rounder के tar education में मैं प्रकाश कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों आज है 27 दिसंबर 2021। देखेंगे हम लोग इसमें 26 और 27 के तक के सभी महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स जो आपके आगामी सभी परीक्षाओं के लिए अति महत्वपूर्ण होंगे। इस क्लास का PDF आप tar education के वेबसाइट और इन सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से डाउनलोड कर सकते हैं। सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे दिया हुआ है। प्रश्न यहाँ Hindi English दोनों में है, देखिए ऑप्शंस भी Hindi English दोनों में है। साथ में देखेंगे ज़्यादा से ज़्यादा Extra Facts जो आपको औरों से आगे रखेगा। और आपसे आग्रह है कि क्लास को अंत तक अटेंड करें, तभी आपको इस क्लास का महत्व पता चलेगा। और ये क्लास अगर परीक्षा उपयोगी लगे तो प्लीज़ Video को लाइक कर दें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके tar education का सहयोग करें। और चैनल पर आप नए हैं या चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो अभी सब्सक्राइब बटन दबा दें और बेल आइकन दबा दें। और पहले से सब्सक्राइब कर लिए हैं तो आपको कुछ नहीं करना, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। बस शेयर करते रहें, tar education को सहयोग करते रहें। तो चलिए बिना देर किए शुरू करते हैं आज का क्लास। पहला प्रश्न है, आज थोड़ा क्लास लेट भी हुआ है इसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूं दोस्तों। चलिए पहला प्रश्न है, recently which state government has given the approval to set up Gita Shodh Sansthan. हाल ही में किस राज्य सरकार के द्वारा गीता शोध संस्थान स्थापित करने का मंजूरी दिया है? तो ये दिया है पंजाब सरकार ने। इसके बारे में और कुछ देखते हैं हम लोग। देखिए पंजाब के पटियाला में Guru Nanak Dev Punjab state open university में गीता शोध संस्थान स्थापित करने का मंजूरी दिया गया है। और यह संस्थान आध्यात्मिक, धार्मिक नैतिकता और आध्यात्मिक दृष्टिकोण के रूप में दूसरों के प्रति एक विचारशील दृष्टिकोण को बढ़ावा देगा। तो ये तो हो गई डिस्क्रिप्टिव कुछ बातें। आपको इतना याद रखना है कि गीता शोध संस्थान कहाँ स्थापित करने का मंजूरी मिला है, तो ये पंजाब में, पंजाब के पटियाला में। पंजाब, पंजाब की राजधानी कहाँ है? चंडीगढ़ है। मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी है। गवर्नर राज्यपाल कौन है? बनवारी लाल पुरोहित हैं। इनको एडिशनल चार्ज इस राज्य का दिया गया है। तो बताइए कमेंट में आप ये एक्चुअली में बनवारी लाल पुरोहित जो हैं किस राज्य के राज्यपाल हैं? मुझे उम्मीद है कि आपको याद होगा और इसको कमेंट में आप करेंगे। जो भी कमेंट में करने के लिए कहा जाए तो अवश्य कीजिए, क्योंकि मैं तो यहाँ बता ही सकता हूँ, लेकिन आपसे कुछ कुछ क्वेश्चन करने का मतलब आपको भी ये दिखे कि हाँ जो पूछा जा रहा है वो कंफर्म है कि नहीं, क्योंकि वो सब डेली क्लास में कराया जाता है। अब चलिए ये रही एक्स्ट्रा बातें हो गई, अब हो गई। अब देखते हैं इसमें ऑप्शन से हम लोग खेलते हैं। देखिए एक्स्ट्रा फैक्ट के अलावा आपको ऑप्शन से बहुत कुछ मिलेगा करंट अफेयर से ही रिलेटेड, क्योंकि आपको मालूम है प्रश्न जिस बेस पर रहता है उसी पर आधारित मैं ऑप्शंस भी लाता हूं, ताकि और वो भी करंट अफेयर से, क्योंकि चूंकि ये क्लास जो है करंट अफेयर्स का क्लास है तो ज़्यादा से ज़्यादा आपको करंट अफेयर्स में महारत हासिल हो, इसी प्रयास हम लोग करते हैं। चलिए ध्यान से सुनिएगा, झारखंड हाल ही में क्यों न्यूज में है?
तो झारखंड सरकार के द्वारा माओवाद प्रभावित जिलों में युवा खेल प्रतिभा को बढ़ावा देने के लिए एक योजना लॉन्च किया गया था। क्या नाम था उसका? सहाय। सहाय ये योजना किस राज्य सरकार के द्वारा? तो झारखंड सरकार के द्वारा शुरू किया गया है। और झारखंड का स्थापना, झारखंड राज्य का स्थापना कब हुआ था? तो 15 नवंबर सन 2000 में। झारखंड के मुख्यमंत्री कौन है? राजधानी कहाँ है? तो रांची है। झारखंड के मुख्यमंत्री कौन है? तो अभी हेमंत सोरेन है। और झारखंड के राज्यपाल कौन है? तो झारखंड के राज्यपाल अभी रमेश बैस हैं, रमेश बैस। ये रहा झारखंड के बारे में। अब चलिए हरियाणा को देखते हैं, हरियाणा क्यों न्यूज में रहा है? तो हाल ही में एक योजना लॉन्च किया गया है, खेल नर्सरी। इसको हिंदी में ही लिख देता हूं मैं, खेल नर्सरी। खेल नर्सरी ये योजना कहाँ लॉन्च हुआ है? हरियाणा में। किस लिए? तो खेल के प्रति युवाओं को के रुझान के लिए, उसमें उन लोग की आ, उनको खेल के प्रति जागरूक करने के लिए, खेल के महत्व को और खेल के क्षेत्र में अव्वल करने के लिए हरियाणा सरकार खेल नर्सरी योजना लॉन्च किया है। हरियाणा का राजधानी कहाँ है? तो चंडीगढ़ है, चंडीगढ़। हरियाणा के मुख्यमंत्री कौन है? तो मनोहर लाल, मनोहर लाल खट्टर हैं। और हरियाणा के राज्यपाल कौन है? बंदारू, हरियाणा के राज्यपाल बंदारू दत्तात्रेय, बंदारू दत्तात्रेय। तो ये रहा हरियाणा खेल नर्सरी योजना। अब है ऑप्शन उड़ीसा। उड़ीसा क्यों न्यूज में रहा है? तो हाल ही में मुख्यमंत्री वायु स्वास्थ्य सेवा, मुख्यमंत्री वायु स्वास्थ्य सेवा ये योजना उड़ीसा सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया है। क्या होगा इस योजना में? तो कोई अगर मरीज है, किसी क्रिटिकल सिचुएशन में है, किसी खास बीमारी से है और उसको ऐसे एरिया में है जहाँ पे यातायात का साधन या बहुत दूर है हॉस्पिटल, तो वहाँ पे डायरेक्ट जो है इस योजना के तहत डॉक्टर को हवाई यात्रा से सुविधा से डॉक्टर को डायरेक्ट वहाँ पे पहुँचाया जाएगा और उस मरीज का इलाज किया जाएगा। तो ये एक बहुत अच्छी पहल और योजना है उड़ीसा सरकार का। उड़ीसा की राजधानी कहाँ है? तो भुवनेश्वर है, भुवनेश्वर है। उड़ीसा के मुख्यमंत्री कौन है? नवीन पटनायक हैं, नवीन पटनायक। और उड़ीसा के राज्यपाल कौन है? तो उड़ीसा के राज्यपाल गणेशी लाल हैं। उड़ीसा राज्य का स्थापना कब हुआ था? एक अप्रैल, एक, एक अप्रैल 1936 में उड़ीसा राज्य का स्थापना हुआ था। तो देखिए दोस्तों, एक प्रश्न से आपको कितने सारे एक्स्ट्रा फैक्ट, ऑप्शंस, ऑप्शन में भी वो भी करंट अफेयर के और ऑप्शन में भी इतने सारे फैक्ट्स मिले। उम्मीद करता हूँ ये आपको परीक्षा उपयोगी लगी होंगी और ये प्रयास हम लोग के द्वारा जो है आपको पसंद आए होंगे। अगला प्रश्न देखते हैं। दूसरा प्रश्न है, हाल ही में किस जाने माने क्रिकेटर ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास लेने का घोषणा किया है? तो ये लिया है अपने देश के क्रिकेटर हैं, बॉलर हैं हरभजन सिंह। हरभजन सिंह क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास लेने का घोषणा कर दिया है। इनके बारे में कुछ जान लेते हैं। यहाँ पे है हरभजन सिंह, देखिए एक बहुत अच्छी उपलब्धि इनके नाम है। भारतीय टीम के तरफ से हैट्रिक लेने वाले सबसे पहले क्रिकेटर हैं हरभजन सिंह। ये पॉइंट आप अलग से याद रख सकते हैं। हरभजन सिंह भारतीय क्रिकेट टीम के तरफ से अपना अंतिम मैच मार्च 2016 में खेला था यूएई के विरुद्ध। टी ट्वेंटी खेल जो हुआ था उसमें ये लास्ट खेले थे भारतीय क्रिकेट टीम की तरफ से। वैसे ये आईपीएल वगैरह में ये सब में तो ये खेलते ही हैं अन्य टीम में, लेकिन बात करें अंतर्राष्ट्रीय स्तर और मेन जो सीनियर टीम है क्रिकेट टीम का, उसमें ये लास्ट 2016 में यूएई के विरुद्ध खेले थे, टी ट्वेंटी जो हुआ था उसी में। आइए देख लेते हैं बीसीसीआई के बारे में। यही जो है भारत में अंतर्राष्ट्रीय स्तर के सभी खेल का आयोजन कराता है बीसीसीआई, अर्थात board of control for cricket in India. स्थापना इसका 4 दिसंबर 1928 में। इसके प्रेसिडेंट अभी कौन है, बीसीसीआई प्रमुख कौन है? सौरभ गांगुली हैं, उनचालीसवें क्रम के ये हैं। और इसके सचिव कौन है बीसीसीआई के? जय शाह हैं। जय शाह कौन है? तो वर्तमान केंद्रीय गृह मंत्री श्री अमित शाह के ये पुत्र हैं। गृह मंत्री अमित शाह से एक और याद आया, अभी जो भारत में एक नया मंत्रालय बना है सहकारिता मंत्रालय, उसके सबसे पहले मंत्री भी अमित शाह ही हैं, जो अभी गृह मंत्री हैं। उन्हीं के पुत्र हैं जय शाह, बीसीसीआई के ये सचिव हैं। तो ये रहे एक्स्ट्रा फैक्ट। अब आइए ऑप्शन से खेलते हैं। ऑप्शन से बहुत कुछ मिलेंगे आपको, ध्यान से सुनिए। एबी डिविलियर्स ये क्यों न्यूज में रहे हैं? तो इन्होंने भी अभी हाल ही में संन्यास लेने का घोषणा किया है। और ये किस देश से संबंध रखते हैं, किस टीम से खेलते हैं? तो साउथ अफ्रीका के टीम से खेलते हैं। तो ये ध्यान रखेंगे, एबी डिविलियर्स भी साउथ अफ्रीका से हैं, संन्यास लेने का घोषणा इन्होंने कर दिया है। अगला ऑप्शन है ड्वेन ब्रावो। ड्वेन ब्रावो ये भी संन्यास लेने का घोषणा किए हैं। ये किस देश से संबंध रखते हैं? तो ये वेस्ट इंडीज से, वेस्ट इंडीज से से संबंध रखते हैं, उस टीम से खेलते हैं ब्रेन ब्रावो, वेन ब्रावो ब्रावो। तो ये संन्यास लेने की घोषणा किए हैं, ये भी करंट न्यूज से संबंधित है। अब चलिए आप अगला ऑप्शन देखते हैं, मोइन अली, इन्होंने भी हाल ही में संन्यास लेने का घोषणा किया है। ये किस देश से संबंध रखते हैं? ये देश के बारे में आपसे पूछा जाता है, ये टीम किस खेल से संबंधित है, किस देश से संबंध रखते हैं, तो ये ध्यान से आप सब दिमाग में रखेंगे। तो मोइन अली भी क्रिकेट खेल से संबंधित हैं। किस देश के हैं ये? तो इंग्लैंड से ये टीम से खेलते हैं मोइन अली, इन्होंने भी संन्यास का घोषणा किया है। उम्मीद करता हूँ यहाँ से आपको बहुत कुछ मिले। चलिए अगला प्रश्न है, हाल ही में कहाँ विश्व संगीत तानसेन उत्सव का आयोजन किया गया है? तो ये किया गया है ग्वालियर। ग्वालियर कहाँ है? मध्य प्रदेश में है। मध्य प्रदेश के ग्वालियर में विश्व संगीत तानसेन उत्सव का संतावनवां संस्करण, संतानवेवां संस्करण है ये, इसका आयोजन किया गया है। तो ये एक्स्ट्रा में ये याद रख सकते हैं, कौन सा संस्करण है इसका? संतानवेवां है, नाइन्टी सेवेंथ विश्व संगीत तानसेन उत्सव का। ये मध्य प्रदेश में हुआ है, तो उसके बारे में देख लेते हैं। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल है। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है अभी? शिवराज सिंह चौहान है। और गवर्नर कौन है? मंगू भाई छगन भाई पटेल। मध्य प्रदेश ये ग्वालियर में हुआ है, उससे संबंधित एक और बात है कि ग्वालियर में आपको अभी हाल ही में एक क्या हुआ था, भारत का सबसे पहला ड्रोन मेला, ड्रोन मेला का आयोजन कहाँ हुआ था? ये भी अभी हाल ही में ग्वालियर में ही हुआ था। ये एक्स्ट्रा चीज़ आपको अपने से याद रहना चाहिए था, उम्मीद करता हूँ याद होगा भी। अब चलिए बाकी ऑप्शन देख लेते हैं। पणजी क्यों न्यूज में रहा है? तो पणजी में गोवा का के ही पणजी, गोवा में है पणजी। यहाँ पे हाल ही में इंडिया इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल का आयोजन किया गया था गोवा के पणजी में, गोवा का पणजी में। चलिए तो ये आप इसको याद रखेंगे। नई दिल्ली क्यों न्यूज में रहा है? तो हाल ही में सैंतीसवें, थर्टी सेवेंथ, सैंतीसवें हुनर हाट का आयोजन कहाँ किया गया था? ये नई दिल्ली में किया गया था। नई दिल्ली के मुख्यमंत्री जानते हैं आप, अरविंद केजरीवाल हैं। उपराज्यपाल कौन है? लेफ्टिनेंट गवर्नर, क्योंकि केंद्र शासित प्रदेश में लेफ्टिनेंट गवर्नर होते हैं, उपराज्यपाल होते हैं। तो कौन है अभी? अनिल बैजल है, अनिल बैजल। और दिल्ली पुलिस आयुक्त कौन है अभी? तो राकेश अस्थाना है, राकेश अस्थाना। ये सब याद रखेंगे, डिफेंस में ये सब पूछ लेता है, अन्य में भी पूछ लेता है क्योंकि राजधानी भी है वो अपने देश की। चलिए तो ये ऑप्शन हो गया। मूडबिद्री ये न्यूज में क्यों रहा है? मूडबिद्री पहले है कहाँ? तो ये कर्नाटक में है। यहाँ पे हाल ही में पारंपरिक एक भैंस दौड़, हिंदी में लिख देता हूँ, भैंस दौड़ है, उसका नाम है कंबाला, कंबाला। पारंपरिक जो है भैंस दौड़ है कंबाला, ये कहाँ हुआ था? तो कर्नाटक के मूडबिद्री में ही हाल ही में हुआ था। तो उम्मीद करता हूँ ये सभी ऑप्शन से आपको इतने चीज़ मिले। और ये भैंस दौड़ जो है कंबाला, ये कर्नाटक और केरल के कुछ भागों में भी मनाया जाता है, ये भी आप ध्यान रखेंगे क्योंकि ऑप्शन में हो सकता है कभी दे दे आपको, कर्नाटक के बदले केरल ही दे दे। चलिए अगला ऑप्शन देखते हैं। हाल ही में किस दिन सुशासन दिवस, इंग्लिश में बोले तो गुड गवर्नेंस डे मनाया गया है? ये मनाया गया 25 दिसंबर को। इसी दिन, और यहाँ पे सब फैक्ट्स मैं लिख कर लाया भी हूँ, इसी को देखिए। देखिए 25 दिसंबर को ही पूर्व प्रधानमंत्री कौन, अटल बिहारी वाजपेयी की जयंती पर ये प्रत्येक वर्ष सुशासन दिवस, इंग्लिश में कहें तो गुड गवर्नेंस डे, ऑप्शन में कभी आपको हिंदी में भी ये दे सकता है गुड गवर्नेंस डे, तो ये मनाया जाता है 25 दिसंबर को। अटल बिहारी वाजपेयी के बारे में कुछ एक्स्ट्रा जान लीजिए जो कि महत्वपूर्ण है, एग्जाम्स में बनते हैं, उपलब्धि है उनके नाम वो सब। अटल बिहारी वाजपेयी तीन बार, एक बार उन्नीस सौ छियानवे में तेरह दिनों के लिए मात्र, और मार्च उन्नीस सौ अंठानवे से अप्रैल उन्नीस सौ निन्यानवे तक तेरह महीने के लिए, और उन्नीस सौ निन्यानवे से 2004 तक भारत के प्रधानमंत्री के रूप में इन्होंने सेवा दिया है। अटल बिहारी वाजपेयी का कार्यकाल में 11 मई उन्नीस सौ अंठानवे को पोखरण टू का परमाणु परीक्षण भी किया गया था। ये पॉइंट काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। और तीन मई दो हज़ार, तीन मई से छब्बीस जुलाई उन्नीस सौ निन्यानवे तक कारगिल युद्ध, ये बहुत बड़ी इनके समय में एक उपलब्धि है। कारगिल युद्ध हुआ था पाकिस्तान से, जिसमें पाकिस्तान पर भारतीय सेना की बहुत बड़ी जीत हुई थी।
और ये भी पॉइंट आप याद रखेंगे। इसके अलावा एक महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट पॉइंट है, 2015 में अटल बिहारी वाजपेयी को भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान क्या होता है, भारत रत्न, इससे इनको सम्मानित भी किया गया है। और इसी दिन एक अलग से पॉइंट है, ये अलग से है, इसको मैं क्वेश्चन में दे सकता था लेकिन यहीं पे दे दिया हूँ आपको, आपको बस जानने से मतलब है, परीक्षा उपयोगी है इसलिए। तो 25 दिसंबर को ही पंडित मदन मोहन मालवीय का 160वीं जयंती भी मनाया गया है, ये आप याद रख सकते हैं। और पन, ये जो है पंडित मदन मोहन मालवीय, इन्होंने ही बनारस हिंदू विश्वविद्यालय का स्थापना किया था। ये जीके का क्वेश्चन आपके लिए बन जाएगा। और पंडित मदन, मदन मोहन मालवीय को भी 2014 में सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत का जो है भारत रत्न, इससे इनको सम्मानित किया गया था। तो उम्मीद करता हूँ एक्स्ट्रा फैक्ट ये आपको बहुत कुछ दिया है यहाँ पे। चलिए अब ऑप्शन से खेले जरा। 16 दिसंबर को क्या मनाया गया है? तो हाल ही में विजय दिवस, विजय दिवस मनाया गया है कब? 16 दिसंबर को। और ये 50वां विजय दिवस था, ये आप याद रखेंगे। इसमें क्या हुआ था, 1971 में भारत पाकिस्तान युद्ध हुआ था। इसमें भी हिंदुस्तानी सेना अपने भारतीय सेना के द्वारा पाकिस्तान पर बहुत बड़ी जीत हासिल की गई थी। उसमें पाकिस्तान के तिरानवे हजार जो सेना है भारतीय सेना के समक्ष आत्मसमर्पण कर दिए थे। एक बहुत बड़ी जीत है ये। पचासवां विजय दिवस है, ये सभी इसमें एक्स्ट्रा फैक्ट हो गए। 10 दिसंबर को क्या मनाया गया है? तो हाल ही में 10 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस मनाया गया है। इंटरनेशनल ह्यूमैनिटेरियन डे जिसको कहेंगे, इंटरनेशनल ह्यूमैनिटेरियन डे अर्थात अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस 10 दिसंबर को मनाया गया है, ये याद रख सकते हैं आप। इसमें थीम था अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस का थीम था वो देख लीजिए, विषय क्या था 2021 में, तो equalities, equality reducing, reducing inequalities, inequalities ये बोल ही देता हूँ ज़्यादा लंबा है, inequalities advancing human rights, human rights, ये इसका थीम था। फिर से एक बार मैं क्लियर बोल देता हूँ, equality reducing inequalities advancing human rights, इसका विषय था अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस 10 दिसंबर के लिए। 22 दिसंबर को क्या मनाया गया है? तो हाल ही में राष्ट्रीय गणित दिवस, नेशनल मैथमेटिक्स डे, राष्ट्रीय गणित दिवस ये मनाया गया है 22 दिसंबर को। ये जो है एक महान भारतीय गणितज्ञ थे, कौन? श्रीनिवास रामानुजन, रामानुजन थे, भारतीय मैथमेटिक्सियन थे ये, काफी प्रचलित। ये इनके बारे में जो है, इनका जन्म दिवस जो है 22 दिसंबर को ही पड़ता है, उसी और उसी दिन ये नेशनल मैथमेटिक्स डे अर्थात राष्ट्रीय गणित दिवस मनाया जाता है। ये जो है 12 वर्ष की उम्र में मात्र 12 इयर्स के उम्र में बिना किसी सहयोग के और औपचारिक प्रशिक्षण के त्रिकोणमिति में मैथ में महारत हासिल किए थे। इसी की याद में इनके जन्मदिन के अवसर पर राष्ट्रीय गणित दिवस मनाया जाता है। इन सभी ऑप्शन से आप ही आपको ये सब मिले। चलिए अगला प्रश्न है, हाल ही में वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी, जिसको शॉर्ट में वाडा कहते हैं, के द्वारा डोप उल्लंघनकर्ताओं की सूची में भारत का रैंक क्या है? तो इसमें भारत का रैंक तीसरा है।
World anti doping agency वाडा के द्वारा इसमें भारत तो तीसरे स्थान पर है, रूस पहले स्थान पर है। ये होता क्या है वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी? देखिए, जो भी खिलाड़ी हैं देश विदेश में, वो जब खेल खेलते हैं तो खेल के दौरान या उससे पहले इनको कुछ दवाइयाँ, कुछ खाद्य पदार्थ जो है प्रतिबंधित होता है, उसका यूज इनको नहीं करना होता है। अगर वो कर लेते हैं तो उनका उद्देश्य होता है कि खेल में कुछ वो सब प्रतिबंधित पदार्थ और दवाओं का सेवन करके वे अपने स्टेमिना, अपने इम्यूनाइजेशन, प्रतिरोधक क्षमता और ये सब बढ़ाने का प्रयास करते हैं, जो कि खेल नियमों के विरुद्ध होता है। तो इसी को रोक के लिए, रोकने के लिए ये वाडा एक संस्था है अंतर्राष्ट्रीय स्तर का, वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी, ये इसको रोकने का काम करता है। यही है वाडा। और इसे और उसके बारे में डिटेल्स हम लोग नीचे अभी देखते हैं। चलिए एक एक्स्ट्रा चीज़ मैं आपको और बता दूं कि हाल ही में भारत का एक राष्ट्रीय डोप परीक्षण प्रयोगशाला है, शॉर्ट में इसको एनडीटीएल कहते हैं। इसको विश्व डोपिंग रोधी एजेंसी वही वाडा के द्वारा पुनः मान्यता प्राप्त हो गया। ये करंट का न्यूज है, एक दो रोज पहले का, इसको मैं याद आया तो डाल दिया हूँ। एनडीटीएल जिसका full form national dope testing laboratory है, इसी को ये हिंदी में यहाँ मैंने लिखा है, इसी को मान्यता पुनः वाडा ने दे दिया है। अच्छा, जैसे वाडा के बारे, बारे में बताया कि क्या काम करता है, ठीक इसी तरह तो वाडा विश्व स्तर पर काम करता है, विश्व भर के खिलाड़ियों पर ये ध्यान रखता है, प्रतिरोध ये प्रतिबंध लगाता है अगर डोप टेस्टिंग में कोई फेल हो जाता है तो। तो ठीक यही काम अपने इंडिया में काम करता है नाडा। वाडा के बाद ये नाडा, नाडा का फुल फॉर्म होता है नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी। इसका स्थापना 2005 में, मुख्यालय न्यू दिल्ली है। चेयरमैन इसके मुख्य जो अभी खेल मंत्रालय के मंत्री होते हैं वही होते हैं। तो अभी खेल मंत्री भी कौन है? श्री अनुराग सिंह ठाकुर हैं। अनुराग सिंह ठाकुर ये हैं खेल मंत्री, युवा एवं खेल मामलों के मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर, यही इसके चेयरमैन भी होंगे। ब्रांड एम्बेसडर ये महत्वपूर्ण है नाडा के, जो हम लोग का अपना देश का ये नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी है, इसके ब्रांड एम्बेसडर कौन है? सुनील शेट्टी, जो अभिनेता हैं वही हैं। वाडा के बारे में तो जान ही लिए, ये देख लीजिए, इसका स्थापना 10 नवंबर 1999 में, हेडक्वार्टर मॉन्ट्रियल क्यूबेक कनाडा में है और इसके प्रेसिडेंट वितोल्ड बारिका हैं। ये रहे एक्स्ट्रा फैक्ट। अब चलिए ऑप्शंस में कुछ रैंक्स और हैं जो कि आपके लिए महत्वपूर्ण है, इसको देखिए। फिफ्टी सिक्स्थ ये रैंक क्या है? तो ये हाल ही में world, world talent ranking report एक जारी किया गया था, वर्ल्ड टैलेंट रैंकिंग रिपोर्ट, इसमें भारत का रैंक क्या है? तो वही फिफ्टी सिक्स्थ है, छप्पनवा है। इसमें पहले स्थान पर कौन है? तो पहले स्थान पर, हम्म, स्विट्जरलैंड है, स्विट्जरलैंड है पहले स्थान पर और भारत फिफ्टी सिक्स। तो पहला और कम से कम भारत, भारत और कम से कम पहले का ये आप लोग याद रखेंगे। इसको जारी कौन करता है? तो आईएमडी जारी करता है। आईएमडी अर्थात international institute for management development, यही ये जारी करता है। तो वर्ल्ड टैलेंट रैंकिंग में भारत छप्पनवे और स्विट्जरलैंड पहले स्थान पर है। सिक्सटी सिक्स ये रैंक क्यों न्यूज में रहा है? तो हाल ही में वैश्विक स्वास्थ्य सुरक्षा सूचकांक जारी किया गया था, वैश्विक स्वास्थ्य सुरक्षा सूचकांक। इसमें भारत का रैंक छियासठवां है और इसमें पहले स्थान पर कौन है? यूएसए है, दूसरे स्थान पर ऑस्ट्रेलिया है। ये सब आप याद रख सकते हैं। चौथा रैंक इस, ये किसमें है, ये न्यूज में क्यों रहा है? तो अभी न्यूज में रहा है, एक मोबाइल ऐप है ट्रू कॉलर, जो आप लोग यूज करते ही हैं, ज़्यादा कुछ इसमें बताने की जरूरत नहीं है। ट्रू कॉलर जो आपको अननोन पर्सन का नेम बता देता है कॉल आने पर, और कॉल ब्लॉक की सुविधा देता है, एसएमएस ब्लॉक की सुविधा देता है, स्पैम कोई कॉल आता है, स्पैम एसएमएस आता है, तो ये सब इसको बता देता है ट्रू कॉलर। इसी ने एक जारी किया है रिपोर्ट, उसका नाम है most affected, most affected by countries, most affected countries by spam calls, spam call. ये report most affected countries by spam calls, इसका रिपोर्ट सूची जारी किया गया था, उसमें अपना देश चौथे स्थान पर रहा है। एक सेकंड, चलिए तो ये रहा इसमें रैंकिंग, भारत का रैंकिंग चौथा है। चलिए और इसमें क्या जाना जा सकता है और कुछ बस हो गया। चलिए तो ये सभी ऑप्शन से और एक्स्ट्रा फैक्ट आपको मिले। <clears throat> अब यहाँ से कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न अभी और हैं, आप बने रहिए। यहाँ से हम लोग एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ वन लाइनर में प्रश्नों को देखेंगे, क्योंकि ज़्यादा लेट हो गया था आज का क्लास, तो ज़्यादा एमसीक्यूज फॉर्म मैंने नहीं कर पाया है। तो चलिए देखिए, <clears throat> विश्व में पहली बार भेजी गई एसएमएस की नीलामी अभी हाल ही में one lakh forty nine thousand seven hundred twenty nine dollars में की गई है। तो प्रश्न ये है कि विश्व का पहला एसएमएस कब भेजा गया था? तो ये भेजा गया था तीन दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को, ठीक है। और उसी एसएमएस की नीलामी इतने राशि में हुआ है, लगभग एक लाख पचास हजार डॉलर के में है ये। और फ्रांस के पेरिस में इस नीलामी का आयोजन किया गया था, ये भी देख सकते हैं। और यह संदेश जो है कुछ और ये महत्वपूर्ण है। ब्रिटिश प्रोग्रामर थे एक नील पापवर्थ, इन्होंने अपने कंप्यूटर से तीन दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को ब्रिटेन की दूरसंचार कंपनी वोडाफोन के तत्कालीन निदेशक जो थे रिचर्ड जार्विस, इन्हीं को भेजे थे। नील पापवर्थ ब्रिटिश प्रोग्रामर थे, यही भेजे थे तीन दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को ये पहला एसएमएस। और इसी एसएमएस की नीलामी इस बार फ्रांस के पेरिस में इतनी राशि में हुई है। उम्मीद करता हूँ आपको ये समझ में आया होगा और उपयोगी लगेगा। <clears throat> चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। हाल ही में डीआरडीओ के द्वारा कौन सी स्वदेश निर्मित high speed expendable aerial target, short में इसको हीट बोलेंगे, का हवाई लक्ष्य का सफल उड़ान परीक्षण किया है? तो ये उसका नाम है, उस परीक्षण का, उस लक्ष्य का, हवाई लक्ष्य का अभ्यास। रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन डीआरडीओ जो अपना है, उसी ने इस स्वदेश निर्मित high speed expendable aerial target HEAT हवाई लक्ष्य अभ्यास का सफल परीक्षण किया है। कहाँ से किया है? तो उड़ीसा के एकीकृत टेस्ट रेंज, जिसको शॉर्ट में आईटीआर कहते हैं, उड़ीसा के चांदीपुर में है, वहां से ये किया गया है। डीआरडीओ ने किया है। इसके बारे में देखिए, फुल फॉर्म होता है defence research and development organisation. Full form जरूर देखा कीजिएगा, पूछा जाता है।
स्थापना इसका 1958 में हुआ है, हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली है और चेयरमैन इसके कौन है? जी सतीश रेड्डी इसके हैं। <clears throat> अगला प्रश्न देखिए, सातवां आठवां प्रश्न है, हाल ही में जाने माने मलयालम फिल्म निर्माता का निधन हो गया है, क्या नाम है उनका? के एस सेतु माधवन। ये के एस सेतु माधवन जेसी डेनियल पुरस्कार इनको मिला है, मिला था, जो केरल सरकार द्वारा स्थापित फिल्म क्षेत्र में सर्वोच्च सम्मान है। तो देखिए यहाँ से देखने को एक ही लाइन है, इसमें क्या क्या आपको मिला। एक तो इनका देहांत हो गया है, मलयालम फिल्म निर्माता है, नाम देकर इसे पूछ सकता है किस, किस भाषा के ये फिल्म प्रोड्यूसर हैं, तो ये मलयालम के हैं, नाम ये है। और इनको जेसी डेनियल पुरस्कार भी मिला था। और ये पुरस्कार कहाँ मिलता है, किस राज्य सरकार के द्वारा? तो केरल सरकार के द्वारा जेसी डेनियल पुरस्कार वितरण किया जाता है। किस क्षेत्र में? फिल्म क्षेत्र के में सर्वोच्च सम्मान के रूप में दिया जाता है। अगला प्रश्न है, हाल ही में किसने सुशीला देवी पुरस्कार 2021 जीता है? तो ये जीता है अनुकृति उपाध्याय। अनुकृति उपाध्याय की सर्वश्रेष्ठ पुस्तक कितु किंतसुगी, ये उनका पुस्तक है, नोवेल है, नोवेल पुस्तक है। तो किंतसुगी के लिए सुशीला देवी पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है अनुकृति उपाध्याय को। और ये सुशीला देवी पुरस्कार जो है एक महिला लेखक की सर्वश्रेष्ठ उपन्यास के लिए श्री रतनाल फाउंडेशन के द्वारा दिया जाता है। तो ये महिला लेखक कोई होंगी, उनकी अच्छी एक पुस्तक नोवेल के लिए ये दिया जाता है, ये बात आप अलग से ध्यान रखेंगे, अनुकृति उपाध्याय। नेक्स्ट है, हाल ही में आयोजित junior national men's hockey championship 2021 किस टीम ने जीता है? तो ये उत्तर प्रदेश की टीम ने जीता है। ये junior national men's hockey championship 2021 है। उत्तर प्रदेश ने फाइनल में चंडीगढ़ को हराकर ये जीता है। और ये इस खेल का कौन सा संस्करण है? तो ग्यारहवां संस्करण है। और इसका आयोजन कहाँ हुआ है? आयोजन देखिए तमिलनाडु के कोविलपट्टी में किया गया है। तो देखें, इसलिए मैं बोलता हूँ पॉइंट्स पर ध्यान आप जरूर देंगे। <clears throat> चलिए हॉकी की बात हुई है तो हॉकी से संबंधित बातें देख लेते हैं। देखिए अभी जो है हॉकी इंडिया के नाम से ये जाना जाता है, जो भारत में हॉकी खेल को बढ़ावा देता है और आयोजन भी कराता है। लेकिन इसको पहले <clears throat> सॉरी दोस्तों, इंडियन हॉकी फेडरेशन के नाम से जाना जाता था 1925 से 2008 तक। इसके बाद से इसका नाम कर दिया गया हॉकी इंडिया, तो इसीलिए इसका अवस्थापना 2009 माना जाता है। तो आप ये नज़र में रखिएगा, ऑप्शन में हो सकता है कहीं ये दे दे आपको। हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली है हॉकी इंडिया का, प्रेसिडेंट इसके ज्ञानेंद्रो निगोम्बम है। चलिए नेक्स्ट है, दक्षिण अफ्रीका में रंग भेद को समाप्त करने वाले सामाजिक कार्यकर्ता और नोबेल पुरस्कार विजेता का हाल ही में निधन हुआ है, क्या नाम है उनका? तो archbishop Desmond Tutu, archbishop Desmond Desmond Tutu इनका नाम है। ये दक्षिण अफ्रीका में रंग भेद को समाप्त करने में अच्छी भूमिका अपनी निभाई थी और इसके लिए इनको नोबेल पुरस्कार का शांति पुरस्कार जो होता है उससे सम्मानित भी किया गया था। एक चीज अलग से जान लीजिए, नोबेल की जब बात आई तो नोबेल पुरस्कार दिवस कब मनाया जाता है? 10 दिसंबर को। दोस्तों नोबेल से संबंधित, नोबेल 2021 से संबंधित जितने भी प्रश्न हैं, प्लस ये तो केवल 2021 का मैंने बात बोल दिया, नोबेल से संबंधित हिस्ट्री से लेकर हिस्ट्री से लेकर प्रेजेंट तक, प्रेजेंट तक नोबेल पुरस्कार से संबंधित जितने भी फैक्ट्स इसके बारे में बनने चाहिए, पूरा हिस्ट्री से लेकर प्रेजेंट तक जितने भी प्रश्न आपको आज तक बन चुके हैं और इसके बारे में पूरा चीज़ एक एक पॉइंट मैंने एक Video बनाकर चैनल पर डाला हुआ है, आप उसको जरूर देखें। उसका लिंक मैं आपको यहाँ पे आई बटन जो होता है वहाँ पे दे दूंगा और लास्ट में Video जब खत्म होगा तो भी यहाँ पे, यहाँ या यहाँ पे आपको दिखेगा, तो उसको जरूर देखिएगा, एक बार जरूर देखिएगा। बहुत कुछ आपको वो अगर देख लेते हैं तो नोबेल से संबंधित आपको कहीं कुछ डाटा एकत्र करने की जरूरत नहीं होगी, उसका PDF भी आपको वहीं पे मिल जाएगा और 2021 में जो जो पुरस्कार नोबेल का दिया गया है वो भी उसमें आपको मिल जाएगा। चलिए, और ये साउथ अफ्रीका से हैं तो उसके बारे में देख लेते हैं। तो साउथ अफ्रीका का दो राजधानी होता है, एक है प्रिटोरिया एग्जीक्यूटिव कैपिटल है और केपटाउन वो लेजिस्लेटिव कैपिटल है। तो तीन कैपिटल है दोस्तों, सॉरी, एक है ब्लोमफोंटेन, ब्लोमफोंटेन ये जुडिशियल कैपिटल है, वहाँ का राजधानी है। वहाँ पे मुद्रा कौन सा चलता है? साउथ अफ्रीकन रैंड चलता है। चलिए, तो यहाँ से भी आपको मिला बहुत कुछ। चलिए question of the day, question दोस्तों आज ग्यारह बारह ही बने थे, महत्वपूर्ण में ऐसे प्रश्न तो बहुत सारे बन सकते हैं जो आपके एग्जाम्स के लिए के पॉइंट ऑफ व्यू से जरूरी नहीं होते हैं। हाँ, जानकारी के लिए वो जरूरी हो सकते हैं, लेकिन ये Daily Current Affairs का क्लास है, आपको परीक्षा उपयोगी चीज़ ही देना है मुझे, ये ध्यान में रखते हुए इतने प्रश्न जो महत्वपूर्ण बने हैं मैंने आज इसमें लाया। चलिए क्वेश्चन ऑफ द डे आज का देखते हैं। Who has become the first batsman in the history of cricket to be not out in test cricket 100 times? Cricket खेल के इतिहास में 100 बार टेस्ट क्रिकेट में नॉट आउट रहने वाले कौन पहले खिलाड़ी बन गए हैं? इसका जवाब हमने पिछले क्लास में दिया था, आप इसका जवाब उम्मीद करता हूँ याद होगा और कमेंट में आप इसको जरूर करेंगे। तो चलिए दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आज का क्लास आपको परीक्षा उपयोगी लगे होंगे। यदि हाँ तो प्लीज़ Video को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और tar education का सहयोग करें, ताकि फैमिली हम लोग का बढ़ेगा, सब्सक्राइबर बढ़ेंगे, व्यूज बढ़ेंगे, तभी हम लोग को थोड़ा सा प्रोत्साहन मिलेगा और इससे भी बेहतर करने का हम लोग प्रयास करेंगे। आपके भी पास कोई सुझाव है, क्लास में कोई बदलाव चाहते हैं और कुछ इसमें, तो आप कमेंट में ये बात ज़रूर हम सबको बताएं। तो चलिए, और चैनल पर आप नए हैं या चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो अभी सब्सक्राइब बटन दबा दें और बेल आइकन भी दबा दें, जिससे सबसे पहले क्लास का नोटिफिकेशन आपको मिले। और पहले से सब्सक्राइब कर लिए हैं तो आपको कुछ नहीं करना। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। बस शेयर करते रहिए, लाइक करते रहिए। तो चलिए मिलते हैं अगले महत्वपूर्ण किसी क्लास में, तब तक के लिए good bye, all the best.